नमस्कार साथियों, anika classes Patna में आपका स्वागत है। आज देखेंगे सेट नंबर चार। अभी तक आपने जो है एक से लेकर के तीन तक सेट को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के आप सेट देख सकते हैं। यह bihar daroga का set practice नंबर चार है, जिसमें आपका सौ क्वेश्चन जो है जीके जीएस का होगा, साथ में करंट अफेयर्स के होंगे, जिसमें आपको 200 मार्क्स का इसमें एग्जाम होता है और टाइमिंग आपका दो घंटे दिया जाता है। तो ध्यान देंगे आज क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे, पब्लिक सेफ्टी बिल के विरोध में भगत सिंह एवं बटुकेश्वर दत्त ने कब सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंका था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। इन दोनों के द्वारा जो है सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंका गया था। उस समय सेंट्रल असेंबली के अध्यक्ष विट्ठल भाई पटेल थे। इसके अध्यक्ष कौन थे? विट्ठल भाई पटेल। थोड़ा बहुत डीपली नॉलेज भी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे, प्रार्थना समाज की स्थापना किनके सहयोग से किया गया था? तो सभी जानते हैं कि ऐसे तो एक अगर ऑप्शन देता है तो इसमें आत्माराम पांडुरंग जो है प्रार्थना जो है समाज की स्थापना किए थे, लेकिन जो है इन तीनों के सहयोग से किया गया था, आत्माराम पांडुरंग, देवेंद्रनाथ ठाकुर और एम जी रानाडे। यानी इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे, किस मुगल शासक के शासनकाल में संगीत पर पाबंदी लगा दी गई थी? तो जो औरंगजेब है उसके शासनकाल में संगीत पर पाबंदी लगा दी गई थी। क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे, लाल किला स्थित हीरा महल को किसके द्वारा बनवाया गया था? तो जो हीरा महल है वह बहादुर शाह जफर के द्वारा बनवाया गया था। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान लड़ा गया था? तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है वह नोट कर लीजिएगा, सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक लड़ा गया था और इस समय जो वाइसराय थे वह बारन हेस्टिंग्स थे, यानी इसका right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे, मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ की गई थी? तो हमारा मुस्लिम लीग जो है उसकी स्थापना ढाका में किया गया था, ठीक है। इसमें जो इनके अध्यक्ष थे वह सलीम उल्लाह खां के द्वारा किया गया था। और पूछा जाता है कि कब किया गया था, तो 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना बांग्लादेश में किया गया था, यानी बांग्लादेश का ढाका, ठीक है। और इस समय एक प्रश्न और पूछा जाता है कि इस समय गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड मिंटो द्वितीय। कौन थे? लॉर्ड मिंटो द्वितीय, यह भी आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह का कहकर संबोधित किया था? तो डिजराइली का नाम आपने सुना होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Question number आठ देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ विद्रोह है, दूसरे तरफ जो है नेतृत्वकर्ता दिया गया है, तो कौन सा सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ताना भगत, ठीक है। बाकी सभी सही हैं। अहोम विद्रोह का गोमधर कुंवर बिल्कुल सही है, खासी तीरथ सिंह, नील दिगंबर, ठीक है। जबकि ताना भगत आंदोलन का नेतृत्व जो है, ताना भगत हुआ कब था यह आप जाने पहले, तो ताना भगत जो है 1914 ईस्वी के दौरान बिहार में, यानी वर्तमान में तो अभी झारखंड है, ठीक है, जिसका नेतृत्व जतरा भगत के द्वारा किया गया था। कौन था? जतरा भगत, जतरा भगत, नोट कर लीजिएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे, हड़प्पा सभ्यता के मेहरगढ़ में किस प्रकार के घरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो जो हड़प्पा सभ्यता है उसमें वर्गाकार एवं आयताकार प्रकार के घर के अवशेष प्राप्त हुए थे। क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे, वैदिक सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा गलत है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राह्मण की उत्पत्ति पुरुष के कानों से हुई है। यह बिल्कुल गलत कहा गया है, क्योंकि जो है वैदिक सिद्धांत के अनुसार ब्राह्मण या पुजारी की उत्पत्ति पुरुष के मुख से हुआ है, ठीक है। तो right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे, अशोक ने अपने क्षेत्रों में सामाजिक समस्याओं को हल करने हेतु किसे नियुक्त किया था? तो धम्म महामात्र को अशोक ने नियुक्त किया था। Right answer option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, हाल के दिनों में चर्चा में रहा सेंगोल भारत के किस प्राचीन समा, समाज से जुड़ा हुआ है? तो सेंगोल जो है यह चोल राजवंश से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे, ऑपरेशन पोलो, यह वीवीआई प्रश्न है। ऑपरेशन पोलो के द्वारा जो है किस राज्य का विलय किया गया था? तो आप सभी जानते होंगे कि हैदराबाद का विलय जो है ऑपरेशन पोलो के तहत हुआ था और ऑपरेशन पोलो जो है यह 1948 में चलाया गया था। इसे भी जो है आप नोट करते चलेंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, स्वाली का युद्ध अंग्रेजों एवं उनके मध्य हुआ था। तो जो स्वाली का युद्ध है वह अंग्रेज एवं पुर्तगालियों के बीच हुआ था। इसका right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे, जालियांवाला बाग हत्याकांड के प्रभाव के रूप में निम्न में से कौन सी घटना घटित हुई थी? तो जो जालियांवाला बाग है उस दरमियान जो है हंटर आयोग का गठन किया गया था, यानी right answer option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ नदी दिया गया है, दूसरी तरफ सहायक नदी दिया गया है। तो महानदी जो है यह मांद की है, यह बिल्कुल सही है। कृष्णा की सहायक नदी मालप्रभा है, यह भी बिल्कुल सही है। कावेरी की हेमावती सहायक नदी है, यह भी बिल्कुल सही है। जबकि ऑप्शन नंबर ए जो है गोदावरी की सहायक नदी मूसी नहीं है। तो कौन सी नदी है? तो गोदावरी की सहायक नदी जो है वह पेनगंगा है। कौन सी? पेनगंगा। ठीक है, यह नोट करते चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा पृथ्वी के घूर्णन का प्रभाव नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो इसका right answer option number D हो जाएगा, ऋतु परिवर्तन। ऋतु परिवर्तन जो है वह पृथ्वी के घूर्णन का प्रभाव नहीं है, जबकि पवन का विक्षेपण पृथ्वी का घूर्णन प्रभाव है। कोरियोलिस बल की उत्पत्ति यह भी पृथ्वी के घूर्णन प्रभाव का है। दिन रात का होना यह भी पृथ्वी का घूर्णन प्रभाव का है। क्वेश्चन नंबर अठारह देखेंगे, खमसीन निम्नलिखित में से किस देश की स्थानीय पवन है? तो जो आपका खमसीन है वह मिस्र देश की, मिस्र देश की जो है स्थानीय पवन है। ठीक है, वहीं बात करें अर्जेंटीना की, तो अर्जेंटीना की स्थानीय पवन का नाम जोंडा है, जोंडा, नोट कर लीजिएगा, जोंडा। ठीक है, वहीं आगे देखेंगे अमेरिका की चिनुक होती है और न्यूजीलैंड की नॉर्वेस्टर्स होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19 देखेंगे, विश्व वन क्षेत्र में से किस एक का फैलाव की प्रतिशतता जो है सर्वाधिक है? तो right answer option number A हो जाएगा, शीतोष्ण शंकुधारी वन। शीतोष्ण शंकुधारी वन जो है विश्व वन क्षेत्र में उसका फैलाव प्रतिशत के रूप में सर्वाधिक है। क्वेश्चन नंबर 20 देखेंगे, कश्मीर घाटी किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है? जो अपना कश्मीर घाटी है वह बृहत हिमालय व पीर पंजाल, तो बृहत हिमालय व पीर पंजाल के श्रेणियों के मध्य स्थित है। तो right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 देखेंगे, निम्नलिखित पर्वतीय दर्रों का सही पश्चिम से पूरब क्रम में पहचानिए। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि सबसे पहले जो है वह सीप किला, लिपुलेख, नाथुला, उसके बाद बोमडीला होगा। तो right answer option number C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे, 10 डिग्री चैनल निम्नलिखित में से किसे पृथक करता है? तो ये तो स्पीडी का प्रश्न है, तो आप भी जानते होंगे कि 10 डिग्री चैनल जो है आपका अंडमान को निकोबार से अलग करता है। ठीक है, पृथक मतलब अलग करना। क्वेश्चन नंबर 23 देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति ऋतु प्रवास करती है? तो आपने पांचवी क्लास में पढ़ा होगा कि भूटिया जनजाति जो है वह ऋतु प्रवास करती है। कहने का मतलब हो गया कि आज हम यहाँ हैं, दिल्ली में हैं, तो कल मुंबई में होंगे, परसों कहीं और होंगे, उसी को कहते हैं ऋतु प्रवास करना। ठीक है, ऋतु के हिसाब से जहाँ उनको सूटेबल लगता है उन हिसाब से वो चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 देखेंगे, आम्र वर्षा जिसे मैंगो सरोवर कहते हैं वह किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आम की फसल से। ठीक है, आम्र वर्षा जो है आम की फसल से है। इसको आप आम आम करके रिलेटेड कर करके याद कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 देखेंगे, भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सी फसल उगाई जाती है? तो इसका right answer option number A उड़द हो जाएगा, क्योंकि आप जानते होंगे कि मिट्टी में नाइट्रोजन की प्रतिशतता बढ़ाने के लिए हमेशा हम लोग दाल लगाते हैं, दाल का, ठीक है। तो यह उड़द जो है एक प्रकार का दाल है, इसलिए इसका राइट आंसर उड़द हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे, निम्न में से कौन सकल घरेलू उत्पाद में शामिल है? तो आपका सकल घरेलू उत्पाद में अंतिम वस्तु की बिक्री, यही इस आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखेंगे, पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है, यह नियम किससे संबंधित है? तो यह नियम जो आपका जेबी से का बाजार नियम से है, जेबी से का बाजार नियम से है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 देखेंगे, खुसरो समिति का संबंध किससे है? तो खुसरो समिति का संबंध जो है वह कृषि साख से है। Right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 देखेंगे, भारतीय रिजर्व बैंक में साख नियंत्रण के तरीकों में कौन शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। यानी भारतीय रिजर्व बैंक के साख नियंत्रण में आपका बैंक नीति दर, नैतिक प्रभाव की नीति और खुले बाजार की क्रिया, यह तीनों आ जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 30 देखेंगे, गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित लकड़वाला समिति ने अपनी रिपोर्ट कब प्रकाशित की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1993 में। क्वेश्चन नंबर 31 देखेंगे, अधिकार परीक्षा जो है उच्च न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो है अधिकार परीक्षा जो है आपके उच्च न्यायालय के रिट क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है, रिट क्षेत्राधिकार, ठीक है, यह आप नोट करते चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 32 देखेंगे, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? bihar daroga में नहीं करके बहुत सारे प्रश्न आते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उपराष्ट्रपति को मतदान का अधिकार प्राप्त है, जबकि यह गलत है, ठीक है। बाकी आपके सभी ऑप्शन सही हैं। जैसे ऑप्शन नंबर ए देखेंगे, उपराष्ट्रपति पद से संबंधित प्रावधान अमेरिका के संविधान से लिया गया है, जो कि बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा में पदेन सभापति होता है, यह भी बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति बनने हेतु 35 वर्ष की आयु चाहिए, यह भी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 33 देखेंगे, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत धन का समान वितरण किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 39 के ख में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 34 देखेंगे, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के अनुसार भारतीय नागरिकता को कितने तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है? तो टोटल पांच तरीके से जो है आप भारत के नागरिक बन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 देखेंगे, संघ एवं राज्य के बीच शक्ति विभाजन की अवधारणा किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यह जो है आपका कनाडा के संविधान से लिया गया है, संघ एवं राज्य के बीच शक्ति विभाजन। क्वेश्चन नंबर 36 देखेंगे, श्रमिक संघ एवं फौजदारी किस सूची का विषय है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समवर्ती सूची का। श्रमिक संघ एवं फौजदारी जो है समवर्ती सूची का विषय है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखेंगे, किस अनुच्छेद के तहत भारत के महान्यायवादी को वोट देने का अधिकार नहीं है? तो इसका right answer option number C हो जाएगा, अनुच्छेद 88 के तहत जो है भारत का महान्यायवादी उसको वोट देने का अधिकार नहीं है। क्वेश्चन नंबर 38 देखेंगे, लोकसभा अध्यक्ष को शपथ निम्नलिखित में से कौन दिलाता है? तो लोकसभा जो अध्यक्ष होते हैं उनको शपथ जो है, इसमें right answer option number D हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि संविधान के अनुच्छेद तिरानवे में लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का उल्लेख किया गया है। लोकसभा का अध्यक्ष जो है लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेता है, न कि अध्यक्ष के रूप में। बात क्लियर हो गई होगी। जो लोकसभा अध्यक्ष जो है वह खुद ही जो है एक लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेता है, न कि अध्यक्ष के रूप में, इसलिए इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस देखेंगे, वर्तमान में केंद्रीय निर्वाचन आयोग में अध्यक्ष सहित सदस्यों की संख्या कितनी है? तो right answer option number B हो जाएगा तीन। उन्नीस सौ तिरानवे से पूर्व केंद्रीय निर्वाचन आयोग की एक सदस्यीय या परंतु उन्नीस सौ तिरानवे से यह तीन सदस्यीय हैं। वर्तमान में इसके एक अध्यक्ष एवं दो अन्य सदस्य शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस देखेंगे, भारतीय राज व्यवस्था में भारत के विभिन्न पदाधिकारियों का कौन सा वरीयता क्रम गलत है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और राज्यपाल यह बिल्कुल सही है। लोकसभा अध्यक्ष, कैबिनेट मंत्री और राजदूत यह भी बिल्कुल सही है। उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश, नियंत्रक महालेखा परीक्षक और लोकसभा उपाध्यक्ष यह भी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखेंगे, येलो बुक किस देश की सरकारी दस्तावेज है? तो जो आपका येलो बुक है वह फ्रांस का सरकारी दस्तावेज है।
वहीं बात करें ग्रीन बुक की, तो जो ग्रीन बुक है वह इटली और ईरान का है। जो इटली है इसका कौन सा है? Green book. क्वेश्चन नंबर बयालीस देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र के संघ के स्थापना के समय कितने देशों के प्रतिनिधियों ने अधिकार पत्र पर हस्ताक्षर किए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पचास। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखेंगे, वायुसेना के पश्चिमी कमांड का मुख्यालय कहाँ है? तो जो वायुसेना है इसके पश्चिमी कमांड का मुख्यालय नई दिल्ली में है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, राधा रेड्डी का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो जो आपका राधा रेड्डी हैं वह कुचिपुड़ी से संबंध रखती हैं। ठीक है, कुचिपुड़ी जो है एक शास्त्रीय नृत्य है। और कुचिपुड़ी से दो तीन और नाम याद रखिएगा, यामिनी कृष्णमूर्ति जो है यह भी कुचिपुड़ी की एक डांसर है। राजा रेड्डी, इनका भी संबंध जो है कुचिपुड़ी से है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखेंगे, और यह हर एग्जाम के लिए वीवीआई प्रश्न है कि the God of small things पुस्तक के लिए किस वर्ष अरुंधति राय को मान बुकर अवार्ड जो है दिया गया था? तो मान बुकर अवार्ड जो है इनको ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इनको जो है मान बुकर पुरस्कार उन्नीस सौ संतानवे में दिया गया था। ठीक है, बात करते हैं मान बुकर पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? तो मान बुकर पुरस्कार की शुरुआत जो है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया था। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखेंगे, पाखल वन्यजीव अभयारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? जो पाखल वन्यजीव अभयारण्य है वह तेलंगाना राज्य में स्थित है। और यह अभ्यारण्य जो है आपका जंगली सुअर, भालू, तेंदुआ आदि के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखेंगे, रेड डाटा बुक, ऊपर हम लोगों ने पढ़ा था येलो डाटा बुक जो कि फ्रांस से संबंधित था, नीचे हम लोग पढ़ रहे हैं रेड डाटा बुक। तो रेड डाटा बुक का प्रथम प्रकाशन जो है किस वर्ष किया गया था? तो इसका प्रकाशन जो है उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी के दौरान किया गया था। जैव विविधता में परिवर्तन होता है, तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि भूमध्य रेखा के तरफ बढ़ती है तो जैव विविधता में परिवर्तन होता है। क्वेश्चन नंबर उनचास देखेंगे, पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है, तो कब वृद्धि होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। कार्बन डाइऑक्साइड के कारण जो है पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है। क्वेश्चन नंबर पचास देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र दिया गया है और राज्य दिए गए हैं, तो सिमलीपाल उड़ीसा बिल्कुल सही है।
नोकरेक जो है यह मेघालय बिल्कुल सही है। अगस्तमलाई केरल में, यह भी बिल्कुल सही है, जबकि कंचनजंगा हिमाचल प्रदेश ना होकर के सिक्किम होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखेंगे, हृदय मांसपेशी को कहते हैं। तो जो आपका हृदय मांसपेशी है उसे एक मायोकार्डियम कहते हैं। क्या कहते हैं? हृदय मांसपेशी को मायोकार्डियम कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बावन देखेंगे, पोपियोसेटिव न्यूरोस्कुलर फेसिलेशन का संबंध जो है तकनीकी संबंधित है, तो यह किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शरीर का लचीलापन से। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है? तो आपका वसा में घुलनशील विटामिन जो है विटामिन बी नहीं होता है, जबकि विटामिन ए, विटामिन ई और विटामिन डी यह वसा में घुलनशील है। क्वेश्चन नंबर चौवन देखेंगे, मानव शरीर की अस्थियां किस आधार पर वर्गीकृत की जाती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा परिमाण एवं आकार के रूप में। क्वेश्चन नंबर पचपन देखेंगे, कौन सा ऊतक जो है शरीर का संरक्षण का कार्य करता है? तो कौन सा ऊतक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एपिथेलियम ऊतक, option number A. Question number छप्पन देखेंगे, पौधे में किस हार्मोन के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, auxin. Auxin के कारण जो है पौधे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं। क्वेश्चन नंबर संतावन देखेंगे, प्रोकैरियोटिक कोशिका के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इन इनमें कोशिका विभाजन विखंडन अथवा मुकुलन के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर अंठावन देखेंगे, टेरिडोफाइट पौधे के उदाहरण हैं। तो जो आपका टेरिडोफाइट पौधे हैं यह मार्सिलिया एवं फर्न पौधे के उदाहरण हैं। Right answer option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखेंगे, लाइपेज नामक एंजाइम का स्रोत है। तो इसका स्रोत जो है आपका इनमें से कोई नहीं, right answer option number D हो जाएगा। तो लाइपेज जो है यह अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है जो अंतःस्रावी तथा बाह्य स्रावी दोनों है। इससे निकलने वाले अग्नाशय रस को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है क्योंकि इसमें भोजन को पचाने हेतु तीन प्रकार के एंजाइम होते हैं, ट्रिप्सिन, एमाइलेज और लाइपेज। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अग्नाशय।
जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया था। क्वेश्चन नंबर साठ देखेंगे, शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है जिसे कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सहजीविता। ठीक है, लाइकेन और शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है, उसको सहजीविता कहते हैं। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखेंगे, निम्न में से कौन सा एक अलौह धात्विक खनिज है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोबाल्ट। कोबाल्ट जो है वह एक अलौह धात्विक खनिज है। क्वेश्चन नंबर बासठ देखेंगे, बताते चलें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बासठ देखेंगे, नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय विखंडन से विद्युत उत्पन्न करने के लिए सामान्यतः प्रयोग किया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है यूरेनियम। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखेंगे, एक हाइड्रोकार्बन्स जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े हों कहलाते हैं, तो एल्कीन कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखेंगे, सोना को घोला जा सकता है, तो जो सोना है उसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड एवं नाइट्रिक एसिड के मिश्रण में घोला जा सकता है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखेंगे, पीतल निम्न में से किसका मिश्रण है? तो इसका एक ट्रिक होता है पिताजी। क्या होता है? पिताजी, पी ता जी, यानी पीतल जो है वह तांबा और जस्ता का मिश्रण है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखेंगे, एक जेटा बराबर होता है, तो एक जेटा बराबर जो है दस के पावर इक्कीस होता है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखेंगे, बैरोमीटर की ऊंचाई में अचानक वृद्धि इंगित करता है, तो जैसे ही बैरोमीटर जो है अचानक जो है ऊपर की ओर जा रही है यानी कि वृद्धि कर रहा है, तो आपका अत्यंत शुष्क मौसम होगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, निकट दृष्टि दोष किसके प्रयोग से उपचारित किया जा सकता है? तो आपका निकट दृष्टि दोष है वह अवतल लेंस के द्वारा उपचारित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, इंद्रधनुष के कारण होता है, तो इंद्रधनुष के कारण जो है आपका परावर्तन एवं अपवर्तन के कारण इंद्रधनुष बनता है। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश के अपवर्तन का नियम जो है आइंस्टीन के द्वारा दिया गया था, जो कि बिल्कुल गलत है। प्रकाश के अपवर्तन का नियम जो है स्नेल के द्वारा दिया गया है।
गति विषयक नियम जो है न्यूटन ने दिया था, बिल्कुल सही है। प्रकाश का व्यतिकरण थॉमस यंग के द्वारा दिया गया है, बिल्कुल सही है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत जो है हाइगेंस के द्वारा दिया गया है, यह भी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखेंगे, केंद्रीय बजट 2023-24 में सात प्राथमिकताएं अपनाई गई, जिसे क्या नाम दिया गया है? तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सप्तर्षि। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखेंगे, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत अनुमान लगाया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पाँच परसेंट पॉइंट नौ परसेंट। यहाँ से जो है आपका करेंट का प्रश्न चालू हो गया है, तो इसे ध्यान से देखें क्योंकि bihar daroga में अगर मेरिट बनाना है तो करंट के प्रश्न जो है महत्वपूर्ण हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखेंगे, आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान व्यापार में कितना बिलियन डॉलर आयात रहा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पचपन पाँच सौ इक्यावन point seven billion dollar. Question number चौहत्तर देखेंगे, आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार सबसे ज़्यादा एफडीआई किस क्षेत्र से आया है? तो आपका सबसे ज़्यादा एफडीआई है वह कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर से आया है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखेंगे, जाति आधारित जनगणना 2022 के अनुसार बिहार में किस जाति की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो यादव जाति की जनसंख्या जो है सर्वाधिक है, जो कि सबसे ज़्यादा चौदह पॉइंट टू सिक्स परसेंट है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर देखेंगे, दिसंबर 2022 में भारत के चेन्नई तट पर आए मैडूस तूफान का नामकरण किस के देश के द्वारा किया गया था? तो यूएई के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखेंगे, जी ट्वेंटी की शेरपा शेरपा की पहली बैठक दिसंबर 2022 में कहाँ हुआ था? तो राइट आंसर है उदयपुर। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखेंगे, कोवोवैक्स नामक वैक्सीन के निर्माता कंपनी कौन है? तो इसका निर्माता कंपनी है Serum Institute of India, Covax. यह क्वेश्चन नंबर उनासी देखेंगे, वन वेब इंडिया टू उपग्रह को किस प्रक्षेपण यान के द्वारा कक्षा में स्थापित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A L V M three M three से। क्वेश्चन नंबर अस्सी, निम्न में से किसके द्वारा ऑपरेशन सद्भावना की शुरुआत की गई थी? तो भारतीय सेना के द्वारा जो है ऑपरेशन सद्भावना की शुरुआत की गई है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार सर्वाधिक वन आवरण क्षेत्रफल वाले राज्य हैं। तो सबसे ज़्यादा वन जो है आपका मध्य प्रदेश में है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बेरासी देखेंगे, रंग रंगानिथु पक्षी अभयारण्य किस राज्य में है? रंगनाथित्तु, अरे साउथ वाला ऐसा नाम रहता है कि समझ में ही नहीं आता है, रंगनाथित्तु। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा option number D Karnataka. Ranganathittu जो पक्षी अभ्यारण्य यह कर्नाटक में है। क्वेश्चन नंबर तिरासी देखेंगे, मैंग्रोव की प्रजातियों के लिए एक जीन बैंक नर्सरी खोलने की घोषणा किस राज्य सरकार के द्वारा किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा option number B Odisha. Question number चौरासी देखेंगे, अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवाचार सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर भारत ने किस देश के साथ किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Mexico. Question number पचासी देखेंगे, वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन हैं? तो डॉक्टर सुमन के बेरी जो है वह वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। वहीं बात करें कि बी वी आर सुब्रमण्यम जो है यह नीति आयोग के सीईओ हैं। क्वेश्चन नंबर छियासी देखेंगे, शरद यादव जिनकी मृत्यु 12 जनवरी 2023 को हुई, इनके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो वे सात बार लोकसभा के सदस्य रहे, बिल्कुल सही है। वे तीन बार राज्यसभा के सदस्य रहे, यह भी बिल्कुल सही है। वे जनता दल यूनाइटेड के पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, यह भी सही है। यानी कि right answer option number D हो जाएगा इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर सतासी देखेंगे, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान कौन सा है? तो इसमें भारत का स्थान जो है चौथे नंबर पे है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में। क्वेश्चन नंबर अठासी देखेंगे, हाल ही में किस राज्य में से संबंधित गमोचा या गमछा को जीआई टैग दिया गया है? तो ऐसे तो इसे बिहार का जीआई टैग मिलना चाहिए, लेकिन इसे जो है असम का जीआई टैग दिया गया है। किसको? गमोचा गमछा को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नवासी देखेंगे, फोर्ब्स द्वारा दुनिया की सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कितने भारतीय महिला को शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छः नंबर। क्वेश्चन नंबर नब्बे देखेंगे, वर्ष 2023 में कुल कितने लोगों को पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा छः लोगों को, जबकि 2023 में कुल 106 लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिसमें पद्म विभूषण तो छः हो गए, पद्म भूषण नौ और बाकी जो है पद्म श्री से इक्यानवे लोगों को सम्मानित किया गया है। कुल मिलाइएगा तो आपको 106 हो जाएंगे।
क्वेश्चन नंबर इक्यानवे देखेंगे, चौंसठवां रमन मैग्सेसे पुरस्कार से निम्नलिखित में से किसे सम्मानित किया गया है? तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है वह सोथियामा छिम, बर्नाडेट जे मैड्रिड, तसादी हस्टोरी, यानी तीनों को दिया गया, यानी कि इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बानवे देखेंगे, मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकारी योजना का संबंध किस राज्य से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Madhya Pradesh, मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकारी योजना। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखेंगे, परीक्षा संगम पोर्टल निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सीबीएसई के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौरानवे देखेंगे, the poetry of political economy पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह वीवीआई प्रश्न है आपका, इसे आप नोट करते चलेंगे। इसके लेखक हैं मेघनाथ देसाई। मेघनाथ देसाई। बताते चलें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और bihar daroga के प्रीवियस सेट अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसे भी देखें और इसके पीडीएफ प्राप्ति के लिए जो है आप हमारे व्हाट्सएप या टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ें। क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखेंगे, जो कि अपना लास्ट प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा पहला ठोस अपशिष्ट से हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका राइट आंसर जो है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। ठीक है, धन्यवाद।